हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे पनीर के बहुत ही टेस्टी और बहुत ही हेल्दी snacks. और इसको बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है। बाहर से इतने क्रिस्पी होते हैं और अंदर से सॉफ्ट, खाने में इतने ज़्यादा टेस्टी लगते हैं कि आप इसको बार बार बनाना पसंद करेंगे। बच्चे हों या बड़े हो, सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना देरी के इसको बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमें यहाँ पर इस तरह से एक बड़ा बर्तन लेना है और 100 ग्राम मैंने यहाँ पर पनीर लिया है। अब पनीर को हमें हाथों से अच्छे से मैश कर लेना है। आप चाहें तो यहाँ पर इसको कद्दूकस भी कर सकते हैं। तो जैसे भी आपको अच्छा लगे वैसे आप यहाँ पर इसको ग्रेट कर सकते हैं। तो इस तरह से हाथों की मदद से हम इसको अच्छे से मैश कर लेना है। तो देखिए पनीर को अच्छे से मैश कर लिया है। तो अब हम यहाँ पर ऐड करेंगे बारीक कटी हुई प्याज। तो मैंने यहाँ पर दो मीडियम साइज़ की प्याज ली है, उनको बिल्कुल बारीक काट करके डाला है। तीन से चार हम यहाँ पर डालेंगे बारीक कटी हुई हरी मिर्ची। मिर्ची आप यहाँ पर अपने टेस्ट के अनुसार डाल सकते हैं, कम ज़्यादा। और अब हमें यहाँ पर ऐड करनी है गाजर। तो मैंने गाजर को कद्दूकस कर लिया है और बारीक कटा हुआ धनिया हम यहाँ पर ऐड कर देंगे। वन टेबल स्पून हमें यहाँ पर डालनी है चिली फ्लेक्स और हाफ़ टेबल स्पून हम यहाँ पर डालेंगे नमक। नमक आप यहाँ पर अपने टेस्ट के अनुसार डाल सकते हैं। अब हमें यहाँ पर ऐड करना है अरारोट यानी कि कॉर्नफ्लोर। दो चम्मच हम यहाँ पर कॉर्नफ्लोर डालेंगे और तीन चम्मच हमें यहाँ पर मैदा डालनी है। आप चाहें तो यहाँ पर मैदा और अरारोट की जगह आप यहाँ पर चावल का आटा भी डाल सकते हैं। तो दोनों में से जो भी आपको अच्छा लगे वो आप यहाँ पर ऐड कर सकते हैं, या फिर आप सिर्फ कॉर्नफ्लोर भी डाल सकते हैं या फिर आप मैदा से भी बना सकते हैं। तो तीनों में से जो भी चीज़ आपको अच्छी लगे वैसे आप यहाँ पर इसको बना सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर कॉर्नफ्लोर और मैदा दोनों ही डाले हैं और अब हमें यहाँ पर बिना पानी डाले इस तरह से इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। और जैसे जैसे हम इसको मिक्स करते जाएंगे ये एक डो का रूप ले लेगा। और आप चाहें तो यहाँ पर अगर आपका बाइंडिंग अच्छे से नहीं हो रही है तो आप यहाँ पर थोड़ा सा पानी भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन ये बिल्कुल अच्छे से बाइंड हो जाएगा, बिल्कुल भी दिक्कत नहीं आती है। बहुत ही सॉफ्ट सा हमारा डो लग करके तैयार होता है। जब भी अचानक से घर में मेहमान आ जाए या फिर आपका कुछ अच्छा खाने का मन कर रहा हो तो आप इसे फटाफट से बना करके खा सकते हैं। इतने ज़्यादा टेस्टी हमारे ये बॉल्स बन करके तैयार होते हैं। बच्चों को तो इतने ज़्यादा पसंद आते हैं कि वो आपसे बार बार से बनवा करके खाएंगे। इतने ज़्यादा टेस्टी हमारे ये बॉल्स बन करके तैयार होते हैं। तो देखिए धीरे धीरे ये अच्छे से बाइंड होता जा रहा है और बिल्कुल सॉफ्ट सा डो हमारा लग करके तैयार हो चुका है। तो आप देख सकते हैं बिल्कुल सॉफ्ट हमारा डो बन करके तैयार हुआ है। तो अब हमें क्या करना है, इस तरह से हाथों पर हल्का सा ऑयल लगाना है और इस तरह से इसकी छोटी-छोटी हमें यहाँ पर बॉल्स बना करके तैयार कर लेनी है। तो इस तरह से आप इसकी बॉल्स बना करके तैयार कर ले, बहुत ही आसानी से बन जाती है। तो इस तरह से हम इसकी बॉल्स बना करके तैयार कर लेंगे। तो बाकी के सभी बॉल्स को भी हम इसी तरह से बना करके तैयार कर लेंगे।
तो देखिए बिल्कुल परफेक्ट हमारी बॉल्स बन कर के तैयार हुई है और जब आप इनको फ्राई करेंगे तो बिल्कुल भी नहीं फटेंगी, बहुत ही क्रिस्पी बॉल्स हमारी बन कर के तैयार होंगी, कोई क्रैक्स नहीं आएगा, बहुत ही अच्छे से बिल्कुल परफेक्ट हमारे snacks बन कर के तैयार होंगे। तो बस इसी तरह से अब चलिए बाकी के सभी बॉल्स को मैं बना करके तैयार कर लेती हूँ। तो लीजिए सभी बॉल्स हमारी बन करके तैयार हो चुकी हैं। आप देख सकते हैं कितनी देखने में अच्छी लग रही हैं और खाने में इससे भी कई गुना ज़्यादा टेस्टी हमारी ये बॉल्स बन करके तैयार होती हैं। तो बस अब हमें यहाँ पर इनको फ्राई करना है। तो कढ़ाई में हमें यहाँ पर तेल को गर्म कर लेना है और ज़्यादा तेल हमें यहाँ पर गर्म नहीं करना है, धीमी धीमी आंच पर हमें इसको फ्राई करना है। अगर आप इसको तेज़ आंच पर फ्राई करेंगे तो बाहर से तो ये क्रिस्पी हो जाएंगी लेकिन अंदर से कच्ची रह जाएंगी। तो इसलिए हमें यहाँ पर इसको धीमी धीमी आंच पर फ्राई करना है। इसको फ्राई करने में हमें यहाँ पर पाँच से सात मिनट लग जाएगी। तो सभी बॉल्स को अलट पलट करके इसी तरह से हमें इसको फ्राई कर लेना है। तो इसको फ्राई करते हुए हमें यहाँ पर तीन मिनट हो चुकी है, दो मिनट के लिए और हम यहाँ पर इसको अच्छे से फ्राई कर लेंगे। हल्का सा इसके अंदर बादामी कलर आ जाएगा तब तक हमें इसको फ्राई करना है। बहुत ही क्रिस्पी हमारी बॉल्स बन कर के तैयार होती हैं, देखने में कितनी ज़्यादा प्यारी लग रही है, खाने में जो इनका टेस्ट है बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है। तो सभी बॉल्स हमारी बन कर के तैयार हो चुकी हैं, अच्छे से फ्राई हो चुकी हैं। तो अब हमें इसको एक बर्तन में निकाल करके रख लेना है। तो लीजिए तैयार है बहुत ही टेस्टी पनीर की हमारी बॉल्स। तो इसको गर्मा गर्म सर्व करेंगे हम यहाँ पर टमाटो केचप के साथ। आप चाहे तो यहाँ पर इसको हरे धनिए की चटनी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं आपको याद दिला देती हूँ, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को subscribe नहीं किया है तो please channel को subscribe ज़रूर करें। अगर आपको आज की रेसिपी पसंद आए तो अपने सभी दोस्तों में, रिश्तेदारों में शेयर करना ना भूलें और एक लाइक का बटन है उसे ज़रूर प्रेस करें और एक प्यारा सा कमेंट ज़रूर करें। तो फ्रेंड्स, आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करना, आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। खासकर बच्चों को तो बहुत ही ज़्यादा पसंद आते हैं ये वाले snacks. तो चलिए मैं यहाँ पर आपको तोड़ करके दिखा देती हूँ बाहर से कितनी ज़्यादा क्रिस्पी हैं और अंदर से कितने सॉफ्ट हमारे बॉल्स बन करके तैयार हुए हैं। तो आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करना। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।